Hello good morning everyone. तो बच्चों कैसे हो आप सभी? तो बच्चों हमने हमारा चैप्टर वन का हमने हमारे चैप्टर वन के सभी MCQ'S हमने कर लिए थे, कुछ करीब 300 कुछ MCQ'S हमने करे थे, because वो चैप्टर ही बहुत बड़ा था। Demand, supply, elasticity demand, elasticity supply, forms of market, market equilibrium, ठीक है। तो हमने हमारे चैप्टर वन का MCQ'S सक्सेसफुली सब कर लिया था। I hope तुम सबका भी अच्छे से प्रैक्टिस हो गया होगा। तो अब हम आते हैं बच्चों, वो हमारा खत्म, अब आते हैं हमारे चैप्टर नंबर टू पे of CSEET, CS executive entrance test का आते हैं हमारे चैप्टर नंबर टू पे, that is national income. अब देखो, ऑल दो तुम लोग का एग्जाम जो है अगस्त में है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को है, ठीक है, टाइम है, अच्छे से पढ़ते रहो, ढीले मत पढ़ना, ठीक है, मस्त लाग मस्त एकदम प्रिपरेशन चलने दो। आते हैं हमारे अब चैप्टर नंबर टू पे, that is national income and related aggregates. तो <clears throat> अगेन इसका फाइल जो ये जो क्वेश्चंस का फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। इसका फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो अभी आज ये कुछ क्वेश्चंस हमारे पास National Income के और उससे रिलेटेड जो एग्रीगेट्स हैं उसके कुछ क्वेश्चंस हैं, इसको हम आज सॉल्व करेंगे और प्रैक्टिस करेंगे हम इन क्वेश्चंस का, ठीक है। चलिए तो बच्चों स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हमारा आज का सेशन, जहां पे हम लेने वाले हैं हमारे चैप्टर नंबर टू यानी National Income के कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से हमारे सामने आ रहा है कि which of the following are covered under the domestic territory of India. India की डोमेस्टिक टेरिटरी में से इनमें से क्या कुछ कवर होता है? अगर आपको डोमेस्टिक टेरिटरी का डेफिनेशन याद हो तो बच्चों डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर हमारा जो बाउंड्री है हमारी कंट्री की वो तो आती है, साथ साथ इंडिया के अंदर, इंडिया सॉरी इंडिया के अंदर नहीं, इंडिया की जो एम्बेसीज होती हैं जो दूसरी कंट्रीज में इस्टेब्लिश्ड हैं वो भी इंक्लूड होती है। प्लस हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में क्या नहीं आता है, दूसरी कंट्री की टेरिटरी, सॉरी दूसरी कंट्री का एम्बेसी अगर हमारी कंट्री में है तो वो जो एम्बेसी वाला एरिया है वो हमारी कंट्री की डोमेस्टिक टेरिटरी में नहीं आता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या क्वेश्चन है बच्चों कि which of the following are covered under domestic territory of India. इनमें से क्या चीज डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर कवर्ड होगी? पहला State Bank of India in London. अरे State Bank of India SBI का कोई ब्रांच लंदन में है तो वो हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में क्यों आएगा? नहीं आएगा। Second, Google office in India. Third, office of Tata Motors in Australia. Fourth, Russian embassy in India. अभी रशियन एम्बेसी इंडिया में, ऑल्दो इंडिया के अंदर है बट वो कहाँ की है एम्बेसी? रशिया की, तो वो रशिया की डोमेस्टिक टेरिटरी में आएगा। टाटा मोटर्स का ऑफिस ऑस्ट्रेलिया में, तो रहने दो ऑस्ट्रेलिया में, क्या दिक्कत है, एम्बेसी थोड़ी ना इंडिया की, वो तो टाटा मोटर्स का ऑफिस ऑस्ट्रेलिया में, जाने दो, वो ऑफिस वो ऑस्ट्रेलिया की डोमेस्टिक टेरिटरी में आएगा। तो हमारा बचता है गूगल ऑफिस इन इंडिया। अभी गूगल का ऑफिस हो इंडिया में, चाहे माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस हो इंडिया में, चाहे किसी का भी ऑफिस हो इंडिया में, इंडिया है ना बस, तो वो डोमेस्टिक टेरिटरी में आएगा इंडिया की। बट अगर किसी कंट्री की एम्बेसी इंडिया में होती तो फिर वो डोमेस्टिक टेरिटरी में नहीं आता, ठीक है। तो पहले वाले का आंसर आएगा हमारा बी।
क्लियर बात? चलिए next, which one of the following is an intermediate product. इनमें से कौन एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है? बच्चों इंटरमीडिएट प्रोडक्ट क्या होता है सर? इंटरमीडिएट प्रोडक्ट ये वो प्रोडक्ट्स होते हैं सर जिनका यूज करके हम क्या करते हैं, फाइनल गुड्स का प्रोडक्शन करते हैं। यानी basically intermediate goods are the raw material which are required for the process of production, ठीक है। और इसमें आप जो भी कुछ परचेस करते हैं, जो भी चीज़ आप परचेस करते हैं एज रॉ मटेरियल, वो आपकी क्या होती है, इंटरमीडिएट गुड्स होती है, ठीक है, जो कन्वर्ट होती है किसमें, फाइनल गुड्स के अंदर। याद होता मैंने लेक्चर में मैंने बताया था, मैंने पूरा समझाया था, हमारा जो लेक्चर था National Income का कि भैया क्या होता है intermediate goods, different types of goods हमने अच्छे से समझे थे। नहीं याद है किसी को तो जाओ वीडियो पे और देखते रहो क्या होते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ गुड्स, ठीक है। तो देखो बताओ इनमें से कौन एक इंटरमीडिएट गुड्स है। <clears throat> Purchase of pulses by consumers, consumer ने परचेज करा नहीं, प्रोड्यूसर परचेज करता है इंटरमीडिएट गुड्स, तो ये तो नहीं है। Machine purchase by a firm, machine is a capital good बेटा, machine is not an intermediate good. Wheat use by a flour mill, wheat अनाज, गेहूँ कौन यूज कर रहा है, फ्लोर मिल जो आटा बनाती है, तो यस वो क्या करेंगे, वीट गेहूँ लाएँगे और उसको पीसेंगे और, अ, आटा के आटा बना के उसको बेचेंगे, तो wheat is an intermediate good for the flour mill, इसका आंसर है C. Wheat use by the household, वो तो क्या है, फाइनल गुड्स है बेटा हाउस होल्ड का। Now next third one, which one of the following is not an example of final, इनमें से क्या एक फाइनल गुड्स नहीं है? क्या होते हैं सर, फाइनल गुड्स वो गुड्स होते हैं जिनका अल्टीमेट कंजम्पशन, ठीक है, कौन करता है, कंज्यूमर करता है। तो इधर पूछा है कौन एक फाइनल गुड्स नहीं है, नहीं है। Options are chalk, duster etcetera purchase by a school, तो स्कूल ने अगर चॉक डस्टर परचेज किया तो स्कूल, स्कूल उसको खुद यूज करता है, तो वो स्कूल के लिए फाइनल गुड्स है। Fertilizers use by the farmers, fertilizer use कर रहा है फार्मर, क्यों, ताकि वो प्रोडक्शन वगैरह कर सके, तो बताओ ये है क्या, देखते हैं। Wheat use by the flour mill, wheat used by the flour mill, ये इंटरमीडिएट गुड्स है, it is not an final good, तो सी इसका आंसर है, ठीक है। फर्टिलाइजर यूज करता है फार्मर, तो फार्मर जो फर्टिलाइजर यूज करता है क्यों करता है, क्यों यूज करता है, ताकि प्रोडक्शन कर सके फर्दर। अच्छा ये अरे, अरे एक minute, purchase chalk duster etcetera purchase by school, sorry sorry गलती, एक मिस्टेक है यहाँ पे, मेरे से छोटा सा एरर हो गया। Chalk duster use by the school, school क्यों यूज करता है चॉक डस्टर, खुद के कंजम्पशन के लिए नहीं, वो क्या करता है, बच्चों को पढ़ाता है, उससे सर्विसेज रेंडर करता है। क्या करता है, सर्विसेज रेंडर करता है स्कूल उससे, मतलब वो क्या चॉक डस्टर वगैरह क्यों खरीदा ताकि दूसरों को सर्विस दे सके, यानी कि चॉक डस्टर क्या होगा उसके इंटरमीडिएट गुड्स, क्यों, क्योंकि वो इन गुड्स का यूज करके क्या कर रहा है, दूसरी सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। तो चॉक डस्टर भी क्या है, इंटरमीडिएट गुड्स। फार्मर ने जो फर्टिलाइजर यूज करा है फार्मिंग के अंदर ताकि वो क्या कर सके, अनाज उगा सके, दूसरी चीज़ों का प्रोडक्शन कर सके, तो फर्टिलाइजर एक तरीके से क्या हो गया, इंटरमीडिएट गुड्स। और सिमिलरली सी तो इंटरमीडिएट गुड्स था ही, तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑल ऑफ द अबव, तीनों के तीनों क्या है बच्चों, इंटर, इन, अ, इंटर, अ, इंटरमीडिएट गुड्स, यानी कि तीनों के तीनों फाइनल गुड्स नहीं है, तो डी इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव।
Now fourth one, which of the following constitute the reason for difference between market price and factor cost. Market price दो, दो, दो तरीके से निकलता है, एक तो होता है जीडीपी एमपी और एक होता है जीडीपी एफसी। तो मार्केट प्राइस और फैक्टर कॉस्ट के बीच में डिफरेंस किसकी वजह से आता है? एनआईटी की वजह से। किसकी वजह से? एनआईटी, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस कैसे निकलता है? इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडी, यानी कि आईटी इनडायरेक्ट टैक्सेस का भी असर पड़ता है और सब्सिडी, यानी दोनों इसके आंसर हैं A and B both, indirect taxes and subsidy both, यानी सी इसका आंसर है बोथ ए एंड बी। ठीक है बच्चों, एफसी से एमपी पे आना है, कैसे जाओगे? एनआईटी प्लस करोगे। एनआईटी कैसे निकलेगा? एनआईटी कैसे निकलेगा? IT plus, sorry IT minus subsidy. तो दोनों का इंपैक्ट पड़ रहा है, है ना, एमपी और एफसी पे। Yes. Now fifth one, <clears throat> if factor cost is greater than market price then it means, अगर फैक्टर कॉस्ट बड़ी है और मार्केट प्राइस छोटा है तो इसका मतलब क्या हुआ? Factor cost is greater than the market price, okay. तो बताइए इसमें से इसका मतलब क्या है कि indirect tax is greater than subsidy, indirect tax is equal to subsidy, indirect tax is less than subsidy और indirect tax is greater than subsidy. दो दो बार आ गया ऑप्शन, तो कोई बात नहीं, हम तो सही वाले ऑप्शन को देखते हैं। अभी देखो फैक्टर कॉस्ट बड़ा है, मार्केट प्राइस छोटा है, ठीक है। फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस कैसे निकालते हैं? एनआईटी प्लस करके। क्या करके? एनआईटी को प्लस करके। एनआईटी कैसे निकलता है बच्चों? IT minus subsidy, IT minus subsidy. तो बेटा अगर IT का वैल्यू 10 है और सब्सिडी का वैल्यू 5 है तो 10 में से 5 का कितना बचा? 5। और फैक्टर कॉस्ट में अगर एनआईटी यानी 5 ऐड कर दोगे तो सीधे बात, सीधी सी बात है एमपी का वैल्यू एफसी से बड़ा आएगा, समझ रहे हो? तो जब एनआईटी का वैल्यू नेगेटिव में आ रहा हो, एनआईटी का वैल्यू नेगेटिव में आ रहा हो, जिसकी वजह से क्या हुआ हो, एमपी का वैल्यू कम हो गया हो। नहीं समझे तुम लोग, बताता हूँ, समझाता हूँ, रुको जरा। देखो एफसी, जीडीपी एफसी मान लो कितना दे रखा है 500, मुझे निकालना है जीडीपी एमपी, क्या हो गया इसको, हम्म, मेरे को क्या निकालना है, मेरे को निकालना है जीडीपी एमपी। जीडीपी एमपी कैसे निकलेगा बच्चों? मुझे इस एफसी के अंदर प्लस करना पड़ेगा एनआईटी। तो समझो IT यानी इनडायरेक्ट टैक्स कितना है 10, सब्सिडी है 20, निकालो जरा। एनआईटी कैसे निकलता है? IT minus subsidy करके। एनआईटी कैसे निकलता है? एनआईटी निकलता है सर IT यानी 10 माइनस सब्सिडी करके, तो कितना आया? माइनस का 10। 500 में से माइनस 10 करा कितना बचेगा? 490। तो इस केस में जीडीपी एमपी छोटा आ रहा है, जीडीपी एफसी बड़ा आ रहा है, क्वेश्चन भी यही बोल रहा है। तो बताओ कब ऐसा होगा? तो सर ऐसा तब होगा when subsidy is greater than indirect taxes, when subsidy is greater than indirect taxes. तो हमारा इसका आंसर है बच्चों subsidy is greater than indirect taxes.
यानी सी, फिफ्थ का C. Now sixth, final goods refer to those goods which are used either for dash और फॉर डैश। फाइनल गुड्स कौन से गुड्स हैं जो किसके लिए यूज में लिए जाते हैं? Either for consumption or investment, either for consumption or resale, either for resale or investment, either for resale or further production. बताइए, final goods refer to those goods which are used either by, either for the consumption or for investment. ऐसे गुड्स जिनको या तो आप कंजम्पशन के लिए यूज में लोगे या इन्वेस्टमेंट के लिए यूज में लोगे, उसको हम बोलते हैं क्या? फाइनल गुड्स। ठीक है। नाउ सेवेंथ, यानी इसका सिक्स का आंसर क्या हो गया? A. Now seventh, net factor income from abroad is, कैसे निकलती है नेट फैक्टर इनकम? एनएफआईए कैसे निकलता है? फीफा माइनस फीटा, यानी factor income from abroad minus factor income to abroad. याद है? लेक्चर में पढ़ाया है? नहीं याद है तो वापस लेक्चर पे देख कर आओ। ठीक है, तो बेटा इसका आंसर है हमारा C, factor income receipt from abroad minus paid to abroad. ठीक है, now eight, depreciation means, depreciation का मतलब क्या होता है? Destruction of a plant in fire accident, नहीं। Loss of fixed assets over time due to wear and tear, yes. Loss of fixed asset in earthquake, knowledge, तो इसका आंसर है बी, ये loss of fixed assets due to wear and tear. Now ninth, market price and factor cost will be equal when there is, market MP और एफसी इक्वल कब होंगे? कब होंगे? When there is no direct tax, no indirect tax, no subsidy या नो आईटी और no subsidy. MP equals to FC तभी हो सकता है when there is no NIT यानी नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। और नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस कैसे निकलता है? IT minus subsidy. तो जब IT यानी इनडायरेक्ट टैक्सेस का वैल्यू जीरो होगा, सब्सिडी का वैल्यू जीरो होगा, तो एमपी और एफसी का वैल्यू क्या आ जाएगा? इक्वल। ठीक है, कन्वर्जन करना सिखाया मैंने वीडियोस में, लेक्चर में, याद है ना सब? नहीं याद है तो वापस जाओ वीडियो देख कर आओ। ठीक है, जो कुछ नहीं आता जाओ वापस वीडियो देख कर आओ। आई बात समझ में? चलिए, तो इसका आंसर क्या है? डी, नाइन्थ का D, no tax and no. Now tenth, which of the following is an example of transfer income? Transfer income यानी वो इनकम जो हमने कमाई नहीं है, यूनिलेटरल वन साइडेड पेमेंट होती है। तो बताओ इनमें से क्या एक ट्रांसफर पेमेंट है, ट्रांसफर इनकम है? Bonus, unemployment allowance, compensation from the employer या all of the above? Compensation from the employer, अरे एम्प्लॉयर आपको कॉम्पनसेशन दे रहा है, क्यों? तो आपने उसके यहाँ नौकरी करी है, तो ये ट्रांसफर इनकम थोड़ा ना है, तो फैक्टर इनकम है भैया। बोनस, बोनस क्यों मिलता है? हम काम करते हैं इसलिए बोनस मिलता है, तो वही फैक्टर इनकम है। अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस यानी बेरोजगार, बेरोजगारी भत्ता, यानी वो लोग जो बेरोजगार बैठे हैं जिनके पास इनकम का सोर्स नहीं, तो गवर्नमेंट क्या करती है, उनको अलाउंस देती है कि पाँच सौ रुपये महीना, हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये महीना, ऐसा कुछ देती है। आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है और आपको तीन हज़ार रुपये महीना मिलता है। तुम ग्रेजुएट हो और तुम लोग स्टिल अनएम्प्लॉयड हो तो तुमको रजिस्ट्रेशन करा लो जाके अनएम्प्लॉयमेंट उसके अंदर, तो तुमको तीन हज़ार रुपये पर मंथ या साढ़े तीन हज़ार रुपये पर मंथ वो मिलता है अलाउंस। तो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस क्यों मिल रहा है? ऐसे मुफ्त में मिल रहा है, हम कोई काम कर रहे हैं क्या? नहीं, सरकार हमको दे रही है, यानी वन साइडेड पेमेंट है, यूनिलेटरल पेमेंट है, ये क्या है? Transfer income in unemployment allowance. ठीक है, इसका आंसर है बी, टेंथ का बी। Now eleventh पढ़ना एक बार क्या है? <coughs> Which of the following is an example of an intermediate goods? Intermediate goods का क्या एग्जांपल है पता है ना? इंटरमीडिएट गुड्स जिसको हम यूज में लेते हैं किसी दूसरे के प्रोडक्शन के लिए, ठीक है, रॉ मटेरियल बेसिकली। तो car sold by a dealer of second hand cars, car sold by a dealers of a second hand car, intermediate goods है, सोचो। Steel and cement use by to construct a flyover, एक ब्रिज बनाने के लिए स्टील और सीमेंट यूज कर रहे हो, सीधी सी बात है, ये तो इंटरमीडिएट गुड्स है, दिख रहा है। Fertilisers purchase by a farmer, intermediate goods है, अभी बात की थी। Car sold by a car dealer, car मतलब सेकंड हैंड कार्स खरीदते हैं जो ये जो डीलर्स होते हैं ना, जो सेकंड हैंड कार बेचते हैं, इन्होंने अगर क्या करा, कोई कार बेचा है तो इनके लिए वो कार क्या थी, इनका इंटरमीडिएट गुड्स थी। क्यों? क्योंकि इन्होंने वो जो सेकंड हैंड कार परचेज किया था, क्यों? खुद की यूज़ के लिए नहीं, ताकि इसको वापस किसी और को बेच सकें। तो ऐसा गुड्स जो हम रीसेल के लिए खरीदते हैं वो क्या होता है, इंटरमीडिएट गुड्स होता है, ठीक है। तो ये भी क्या, तो तीनों के तीनों क्या है, इंटरमीडिएट गुड्स हैं, तो इसका आंसर है ऑल ऑफ the above, eleventh का D. Now twelfth, sugar purchased by a sweet shop, sugar purchase करी मिठाई वाले ने, क्यों करी? अरे मिठाई बनाने के लिए, तो शुगर क्या हो गई, intermediate goods. While it is a dash good when it is purchase by a final, और अगर वही चीनी अगर हम खरीदेंगे तो क्यों खरीदेंगे, खुद के कंजम्पशन के, तो वो क्या बन जाएगी, फाइनल गुड्स। तो इसका आंसर है पहला इंटरमीडिएट, दूसरे में आएगा फाइनल, तो इसका आंसर है सी, इंटरमीडिएट और फाइनल, ठीक है। Thirteenth, identifying missing item in the following picture. Market price minus factor cost निकालने के लिए बताओ मार्केट प्राइस में से क्या माइनस करते हैं ताकि फैक्टर कॉस्ट आ जाए, एनआईटी यानी नेट इनडायरेक्ट टैक्स माइनस करते हैं। और फैक्टर कॉस्ट में क्या प्लस करते हैं ताकि मार्केट प्राइस आ जाए, एनआईटी नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को। तो इसका आंसर है बच्चों नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस यानी B. Now which of the following flow chart correctly establish the treatment of depreciation. बताइए डेप्रिसिएशन का कौन इसमें बिल्कुल सही ट्रीटमेंट बता रहा है। तो बेटा क्या होता है डेप्रिसिएशन का ट्रीटमेंट कि सर ग्रॉस से जाना है अगर नेट पे, ग्रॉस से जाना है नेट पे तो माइनस कर दो डेप्रिसिएशन, और अगर नेट से आना है ग्रॉस पे तो प्लस कर दो डेप्रिसिएशन। चलो देखते हैं कौन सही है इसमें। ग्रॉस माइनस डेप्रिसिएशन तो नेट आएगा, नेट प्लस डेप्रिसिएशन तो ग्रॉस आएगा, बिल्कुल सही। तो ए पहला ऑप्शन ही सही है, बात ही खत्म। चलो आगे बढ़ो, फोर्टीन का ए। तो अभी तक जो क्वेश्चंस किए बच्चों हमने, ये तो मतलब कुछ बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड थे। अब हम आते हैं हमारे National Income से रिलेटेड कॉन्सेप्ट के ऊपर, related aggregates of national income. चलिए <clears throat> now out of the following.
Which aggregate represents national income? बताओ। एनएनपीएफसी नहीं आते तो जाओ लेक्चर में देखता हूँ, ठीक है। National income equals to NNPFC, यानी इसका आंसर है C. If factor income received from abroad is equal to factor income paid to abroad, यानी FIFA is equals to FITA, तो बेटा फीफा भी 50 है, फीटा भी 50 है, तो माइ-, 50 माइनस 50 जीरो, तो एनएफआईए का वैल्यू कितना आएगा? जीरो। अभी देखते हैं आगे क्या बोल रहा है। Then which of the following is not a valid statement, तो बताइए इनमें से क्या एक वैलिड स्टेटमेंट नहीं है। ओके ठीक है, बताना है, यानी कि हमको बताना है इसमें से गलत क्या है, हमको इसमें गलत चीज आइडेंटिफाई करनी है, ठीक है। National income equals to domestic income, अगर एनएफआईए नहीं है तो N, national income is equals to domestic income बिल्कुल सही दे रखा है। क्यों? क्योंकि डोमेस्टिक इनकम होता है एनडीपीएफसी, नेशनल इनकम होता है एनएनपीएफसी। तो डोमेस्टिक से नेशनल जाने के लिए क्या करते हैं, एनएफआईए प्लस करते हैं, और जब एनएफआईए का वैल्यू जीरो है तो सीधी सी बात है डोमेस्टिक इनकम ही क्या होगी, नेशनल इनकम होगी। तो पहला ऑप्शन सही है, ये इसमें गलती नहीं है, यानी हमको तो गलत स्टेटमेंट ढूंढना है, तो पहला ऑप्शन तो सही है, तो ये आंसर नहीं है। बी वाला देखो, NDPFC plus depreciation equals to GNPFC. हाँ, एनडीपीएफसी में अगर डेप्रिसिएशन ऐड करोगे तो क्या आएगा, जीडीपीएफसी आएगा, ना कि जीएनपीएफसी। तो बेटा ये गलत दे रखा है, आपका आंसर है बी। ओके चलिए आगे देखने की जरूरत ही नहीं है। Third, fill in the blank, NNPFC equals to GDPMP कब? एनएनपीएफसी जीडीपीएमपी कब बनेगा? एक तो नेट से ग्रॉस पे आना है तो क्या करोगे, डेप्रिसिएशन प्लस करोगे। नेशनल से डोमेस्टिक जाना है तो क्या करोगे, माइनस करोगे एनएफआईए। और एफसी से एमपी आना है तो क्या करोगे, प्लस एनआईटी। बस ये देख लो कहाँ दे रखे हैं तीन ऑप्शन में से, प्लस डेप्रिसिएशन माइनस एनएफआईए और प्लस एनआईटी, यानी ये है आपका सी ऑप्शन, ठीक है। तो इसका आंसर है सी। याद है सब कन्वर्जन वगैरह? चलो ठीक है। Fourth, corporate tax is not a part of, बताइए कॉर्पोरेट टैक्स, टैक्स इसमें से किसका पार्ट नहीं होता है? इसमें से डोमेस्टिक का, नेशनल का, प्राइवेट का या पर्सनल का? तो बेटा it is not a part of personal income, corporate tax is not a part of personal income. हमने पर्सनल इनकम का फॉर्मूला देखा था, याद है? तो पर्सनल इनकम का फॉर्मूला निकालते हैं हम प्राइवेट इनकम में से, तो प्राइवेट इनकम में से हम कॉर्पोरेट टैक्स माइनस करते हैं तब जाके पर्सनल इनकम आता है, ठीक है। Now fifth, savings of non departmental enterprises does not include savings of, बताइए नॉन डिपार्टमेंट एक सेविंग्स का सेविंग का आए, नहीं आएगा, एमटीएनएल का, रेलवे का, एलआईसी का या इंडियन एयरलाइंस का, बताइए। तो देखो बच्चों, नॉन डिपार्टमेंटल एंटरप्राइज बोल रहा है, railway, railway is a public undertaking, railway सरकारी है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की है, है ना। तो यहाँ नॉन डिपार्टमेंटल बोल रहा है कि इनमें से कौन एक नॉन डिपार्टमेंट में, डिपार्टमेंटल में नहीं आता है, और रेलवे जो है वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का है, ठीक है। तो यहाँ पे रेलवे का जो सेविंग्स है वो नॉन डिपार्टमेंटल उसमें नहीं आएगा, तो your answer is railways, ठीक है, फिफ्थ का भी। Now six, If personal taxes are 50 crore, okay, miscellaneous receipts of the government are 10 crore, okay, undistributed profit is 20 crore and personal income is 100 crore, तो find the personal disposable income. क्या फाइंड करना है? पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम। तो देखो बच्चों, पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम निकालते हैं हम। पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम के लिए हमारे पास ये होती है पर्सनल इनकम। आपको पर्सनल इनकम यहाँ पे दे रखा है बच्चों, कितना दे रखा है? 100 करोड़। तो पर्सनल इनकम में से हम दो चीज़ें माइनस करते हैं, एक तो करते हैं टैक्स और एक करते हैं मिसलेनियस रिसीट्स। ये दो चीज़ें माइनस करते हैं, हमारे पास क्या आता है? Personal disposable income. तो आपको क्वेश्चन में टैक्स भी दे रखा है, पर्सनल टैक्स भी दे रखा है और मिसलेनियस रिसीट्स दोनों दे रखी है, दोनों को माइनस कर लो, यानी फिफ्टी प्लस टेन यानी सिक्सटी। तो आपको पर्सनल इनकम कितना है? हंड्रेड, हंड्रेड में से सिक्सटी माइनस करो कितना बचा? फोर्टी। तो forty is your personal disposable income. Your answer is D. Now national disposable income is equal to private final consumption expenditure, नहीं, national consumption expenditure plus national savings, national income plus net indirect taxes या ऑल ऑफ these. बताइए नेशनल डिस्पोजेबल इनकम में से किस चीज़ के इक्वल है? तो बेटा national consumption expenditure plus national savings के इक्वल होती है। ठीक है, हमारी जो डिस्पोजेबल इनकम होती है हम उसको क्या करते हैं, उसको हम खर्च करते हैं और इसी को हम सेव करते हैं। तो national disposable income is equals to the national consumption expenditure plus national savings. ठीक है, इसको ऐसे ध्यान रख सकते हो कि हमारी जो नेशनल डिस्पोजेबल इनकम है, यानी जो हमारी इनकम है उसको हम या तो कंज्यूम करते हैं या सेव करते हैं। तो national disposable income will be equals to the consumption plus savings. ठीक है, इसका आंसर है B. Eighth, if economic subsidies are added to and indirect taxes are subtracted from the national income at market price, then it will be equal to, बताइए national income at market price यानी कि N N P M P। N N P M P में आपने क्या कर दिया बच्चों, IT को माइनस करा और सब्सिडी को प्लस करा, यानी कि कुल मिला के क्या करा आपने, IT को माइनस करा है ना, यानी कि minus N I T plus subsidy, I T minus subsidy, yes, यानी आपने क्या करा, माइनस करा एन आई टी। तो एम पी से अगर आप एन आई टी माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा, एफ सी, यानी आपके पास क्या आ जाएगा, एन एन पी एफ। तो बच्चों आपके पास आएगा डोमेस्टिक N N P F C क्या होता है, नेशनल इनकम होता है। तो your answer is national income B. नहीं आया समझ में, रुको समझाते हैं। ये बोल रहा है, इसने आपको दिया है क्वेश्चन में एन एन पी एम पी, और इसमें से इसने क्या कर दिया, I T को, एक मिनट रुको, इसमें इसने क्या कर दिया, इसमें इसने IT को कर दिया माइनस, सब्सिडी को कर दिया प्लस। हम्म, तो इसने क्या करा, IT को माइनस करा, सब्सिडी को प्लस करा है, मतलब कुल मिला के मैं अगर कहूँ तो यहाँ पे एमपी में से हो रहा है एनआईटी माइनस, और एमपी में से एनआईटी माइनस होता तो क्या मिलता है हमको, हमको मिलता है एफसी। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एनएनपी एफसी, और एनएनपी एफसी क्या होता है बच्चों, नेशनल इनकम होता है। ठीक है, तो उसका आंसर है हमारा नेशनल इनकम। अभी समझ में पड़ा तुम लोग को, अभी समझ में पड़ा तुम लोग को?
यस, तो इसका आंसर है B. Now ninth, which of the following is not a compensation, नहीं कंपोनेंट ऑफ ऑपरेटिंग सरप्लस। इनमें से क्या चीज़ ऑपरेटिंग सरप्लस में नहीं आती है? तो बेटा इनकम मेथड का फॉर्मूला है, याद होगा। ऑपरेटिंग सरप्लस कैसे निकलता है? Rent plus interest plus profit करके निकलता है। तो बताइए इनमें से क्या चीज़ ऑपरेटिंग सरप्लस में नहीं आती है? इंटरेस्ट आता है, रेंट आता है, रॉयल्टी आती है, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज नहीं आता। तो compensation of employees is the answer, D इसका आंसर है, ठीक है। किसी को फॉर्मूला नहीं याद है तो जाओ वापस वीडियो देख कर आओ, नहीं याद है फॉर्मूला तो जाओ वापस वीडियो देख कर आओ। Now tenth, in which type of economy, एक minute, hmm, in which type of economy domestic income is equal to national income. बताइए कौन सी तरह की इकोनॉमी में डोमेस्टिक इनकम National Income की इक्वल हो सकती है? तो देखो डोमेस्टिक इनकम National Income के इक्वल तब होगी बेटा आ, जब एन एफ आई ए नहीं होगा, और एन एफ आई ए मतलब net factor income from abroad, यानी जब आप अब्रॉड से कोई लेन देन नहीं करोगे। तो क्लोज इकोनॉमी एक ऐसी इकोनॉमी होती है जहाँ पे अब्रॉड से कोई लेन देन नहीं होता, तो in close economy national income will be equal to domestic income, ठीक है। तो इसका आंसर है B, close economy. Now eleventh, private income does not include, बताइए प्राइवेट इनकम में इसमें से क्या एक चीज़ नहीं आती है? प्राइवेट इनकम में इसमें से क्या एक चीज़ नहीं आती है, बताइए। Income from domestic product accruing to private sector या income from domestic product accruing to public sector. हम क्या निकालते हैं? प्राइवेट इनकम। तो प्राइवेट इनकम में बच्चों जो पब्लिक सेक्टर की इनकम होती है वो नहीं आती है, तो इसका आंसर है बी, ये पब्लिक सेक्टर की इनकम नहीं आती है, ठीक है। Twelfth, domestic factor income is another name for domestic factor income, NDPFC, ठीक है, डोमेस्टिक इनकम जिसको हम बोलते हैं एनडीपीएफसी, ठीक है, ट्वेल्थ का ए। Thirteen, private income includes, private income में क्या आता है? Private income includes transfer income, factor income. Sir private income में दोनों ही चीज़ें आती हैं। प्राइवेट इनकम जब हम निकालते हैं ना तो प्राइवेट इनकम में बच्चों चाहे वो फैक्टर इनकम हो चाहे ट्रांसफर इनकम, दोनों का हम ऐड करते हैं, ठीक है। याद होगा फॉर्मूला, नहीं याद है तो जाओ समझ गए होगे, देख कर आओ। तो इसका आंसर है बहुत ए एंड बी, ठीक है, सी, सी इसका आंसर है, बोथ ए एंड बी मतलब सी हो गया ना, थर्टींथ का C. Now fourteenth, which of the following is a part of national income. इनमें से National Income का पार्ट क्या है? Profit is the part of national income, क्योंकि प्रॉफिट आता है ऑपरेटिंग सरप्लस में, ऑपरेटिंग सरप्लस आता है इनकम मेथड में National Income निकालने के लिए। उसके अलावा old age pension transfer income है, ट्रांसफर इनकम National Income में नहीं आती है। अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस ट्रांसफर इनकम है, National Income में नहीं आता है। स्कॉलरशिप भी जो है वो ट्रांसफर इनकम होती है, वो National Income में नहीं आती है। तो इसका आंसर है हमारा सी। <clears throat> फोर्टीन का C. Now fifteenth, net domestic product at factor cost is less than national income when NDPFC national income से छोटा कब आएगा? व्हेन जो आपको एनएफ, अभी क्या होता है एनडीपीएफसी में आप प्लस करते हो एनएफआईए तो आपके पास क्या आता है National Income, यानी National Income की वैल्यू बड़ी आती है, ठीक है। तो ये बोल रहा है एनडीपीएफसी क्या है, छोटा आया है National Income से, कब? जब एनएफआईए आपने प्लस करा होगा, और एनएफआईए प्लस करा होगा मतलब जब आपने factor income from abroad, factor income from abroad क्या किया है, ज़्यादा रिसीव किया है, और फैक्टर इनकम टू अब्रॉड आपने कम पे किया है। तो इसका आंसर देखते हैं बच्चों, when NFIA is positive, when NFIA is negative. देखो एनडीपीएफसी में एनएफआईए प्लस करोगे तो National Income आएगा, उससे National Income की वैल्यू बड़ी हो जाएगी, यानी एनएफआईए जब पॉजिटिव होगा तो एनडीपीएफसी का वैल्यू लेस देन आएगा किससे, National Income से, ठीक है। इसका आंसर है ए, फिफ्टींथ का A. Now sixteenth, national income is equal to, national income किसके इक्वल होता है? Domestic product, uh, plus factor income earned from abroad, domestic product plus N net factor income earned from abroad, domestic product minus factor income to abroad या डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो डोमेस्टिक प्रोडक्ट मतलब यहाँ बोलना चाह रहा है डोमेस्टिक इनकम, डोमेस्टिक इनकम यानी एनडीपीएफसी, एनडीपीएफसी में क्या प्लस करते हैं एनएफआईए, यानी कि आप माइनस करते हो नेट, आप प्लस करते हो N net factor income from abroad, ठीक है। तो इसका आंसर है बी, डोमेस्टिक इनकम में जब एनएफआईए प्लस करेंगे तो National Income आ जाएगा, बात ही खत्म। Seventeenth, if net national product is given at MP, यानी एनएनपी एमपी दे रखा है आपको, क्या दे रखा है एनएनपी एमपी दे रखा है आपको, वी क्या करेंगे, इनडायरेक्ट टैक्स के साथ क्या करोगे और सब्सिडी के साथ क्या करोगे to get national income of the country. NNP MP से एनएनपी एफसी निकालना है, एनएनपी एफसी एमपी से एफसी निकालना है, कैसे कैसे निकालोगे, एमपी से एफसी कैसे निकालोगे, तो उसके लिए हम इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस करेंगे और सब्सिडी को प्लस करेंगे, ठीक है। तो पहले आएगा सब्ट्रैक्ट और बाद में आएगा ऐड। तो सेवनटीन का आंसर है सी, पहले सब्ट्रैक्ट फिर ऐड, कि IT जो है सब्ट्रैक्ट होगा और सब्सिडी जो है वो प्लस होगा to get the value of FC, ठीक है, एमपी से एफसी। एटीन्थ, एटीन्थ पढ़ो जल्दी से फटाफट। Dash is the net amount available to household for consumption and saving. बता था अभी, consumption and saving, national disposable income, ठीक है, या पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम। अगर एक हाउस होल्ड की बात करें तो पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, नेशन की बात करता तो नेशनल डिस्पोजेबल इनकम, ठीक है। बट हाँ वो रहेगा तो कंजम्पशन और सेविंग का ही। <clears throat> तो इसका आंसर है पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, यानी सी, एटीन का सी। क्लियर है बात?
समझ रहे हो ना? जब भी डिस्पोजेबल इनकम की बात होगी तो कंजम्पशन एंड सेविंग्स आएगा। नेशनल लेवल पे पूछेगा तो नेशनल डिस्पोजेबल इनकम, एक हाउस होल्ड का पूछेगा तो पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, ठीक है। Now nineteenth, from the following information compute G N P M P. G N P M P निकालो, जी डी पी एफ सी दे रखा है तो एफ सी दे रखा है, एफ सी में क्या करोगे, एन आई टी प्लस कर दोगे ताकि G N P M P आ जाए। तो बस एन आई टी कैसे निकालोगे, I T minus subsidy. Question में देखो I T दे रखा है, इनडायरेक्ट टैक्सेस दे रखा है, हाँ दे रखा है, कितना 420, माइनस कर दो सब्सिडी, सब्सिडी कितना 240, 420 में से 240 के कितने बचे 180, तो 3000 के अंदर 180 ऐड कर दो, you will get your answer. 3180 is your answer. हाँ 3180 नहीं है ऑप्शन में, एफ सी से एम पी पे जाना है ना, ओके एफ सी से एम पी पे जाना है जी, अरे अच्छा साथ में, अच्छा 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 जी एन एन बी है, G N P M P पे जाना है G D P F C से, तो एम पी से एफ सी पे गए, एम पी से सॉरी सॉरी एफ सी से एम पी पे गए, एफ सी से एम पी पे कैसे, रुको मैं करके दिखाता हूँ यार, कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो तुम, मैं बोलता रहूँगा तो। चलो देखो G D P F C निकाल दे रखा है आपको, रुकिए, और आपको G N P M P निकालना है, हमको निकालना है G N P M P, हमको दे रखा है G D P F C. तो भैया डोमेस्टिक से नेशनल कैसे आते हैं, उसके लिए प्लस करते हैं एन एफ आई ए, ठीक है भैया। और एफ सी से एम पी पे कैसे आते हैं, उसके लिए हम प्लस करते हैं एन आई टी, ठीक है भैया। G D P F C हमको दिया 3000, एन एफ आई ए देखते हैं क्वेश्चन में कितना दे रखा है, N F I A question में गिवन है net factor income to abroad, ये net factor income from abroad नहीं है, ये दे रखा है net factor income to abroad, यानी माइनस का 200, ठीक है, माइनस का 200 होगा बेटा, माइनस का 200, क्योंकि टू अब्रॉड है, फ्रॉम अब्रॉड नहीं है वो, ठीक है, समझ में आई बात, नेगेटिव फिगर दे रखा वो। Plus I T minus subsidy, I T कितना है 420, सब्सिडी कितना है 240, तो 3000 माइनस 200 प्लस 180, अरे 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 हम्म प्लस 180, फोर ट्वेंटी में से 40 गया, 380, हाँ 180, तो 3000 में से 200 गया, नहीं रुको, 3000 में से 20 माइनस करोगे तो कितना आएगा 2980, तो इसका आंसर है 2980। इसका आंसर क्या है बच्चों 2980, ठीक है। अरे हम्म, 2980 यानी बी इज द आंसर। 19 का आंसर क्या है? B. Now twentieth, G N P M P exceeds N N P M P. अच्छा, G N P exceeds N N P by, अच्छा G N P N N P, क्या डिफरेंस है G N P N N के बीच में? डेप्रिसिएशन। तो इसका आंसर क्या है? Depreciation. Difference between gross and net investment, fine. इसका आंसर है difference between gross and net, net investment, gross and net investments. क्योंकि ग्रॉस और नेट के बीच का डिफरेंस क्या होता है? डेप्रिसिएशन। और यहाँ जीएनपी और एनएनपी की बात कर रहा है तो डिफरेंस क्या है? डेप्रिसिएशन। तो इसका आंसर है D, difference between gross and net investment. ठीक है, 20 का D. Which of the following flow chart correctly represent the relationship between domestic concept? Domestic concept के बीच में कौन सा सही है बताओ। जीडीपी एमपी इससे जाना है अगर आपको, अ, जीडीपी एफसी पे, तो किस कैसे जाओगे? क्या ये सही, ये चार्ट सही दे रखा है क्या? देखो जीडीपी पहला वाला ए वाले ऑप्शन में देखना, ठीक है, दिख रहा है तुमको? जीडीपी एमपी ये बोल रहा है कि जीडीपी एमपी में अगर मैं एनआईटी प्लस करूंगा तो मेरे पास आ जाएगा जीडीपी एफसी। क्या ये सही है? एमपी में एनआईटी प्लस करते हो तो एफसी आता है? नहीं, बल्कि एमपी में हम एनआईटी माइनस करते हैं। एमपी में हम क्या करते हैं? एनआईटी माइनस करते हैं टू गेट दी एफसी। तो ये वाला ऑप्शन गलत है। बी वाला देखते हैं, GDP MP minus NIT to get FC, बिल्कुल सही दे रखा है। फिर देखते हैं GDP FC plus depreciation to get NDP FC, बिल्कुल ग्रॉस से नेट पे आना तो डेप्रिसिएशन प्लस करना पड़ता है, सही है। एनडीपी एफसी प्लस एनआईटी तो एनडीएमपी एमपी, यस एनडीपी एफसी दे रखा है, प्लस करोगे एनआईटी तो एनडीपी एमपी आ जाएगा। और एनडीपी एमपी में से माइनस कर दोगे डेप्रिसिएशन तो ग्रॉस आएगा, नहीं, एनडीपी एमपी में प्लस करना पड़ेगा डेप्रिसिएशन तो ग्रॉस आएगा। तो बी वाला ऑप्शन भी गलत है, लास्ट में आगे गलत हो गया। सी वाला देखते हैं, पहले माइनस है एनआईटी, दूसरे में माइनस है डेप्रिसिएशन, तो सी वाला भी गलत है क्योंकि यहाँ पे ग्रॉस में से माइनस करने को बोल रहा है, तो ग्रॉस में से माइनस करना पड़ता है डेप्रिसिएशन तब जाके नेट आता है। हाँ बिल्कुल सही, नेट से एनआईटी ये भी सही है, और नेट से ग्रॉस जाना है तो डेप्रिसिएशन प्लस, तो इसका आंसर है सी। ठीक है, 21 का सी। 22, identifying the, identify the missing item in the following flow chart. बताइए कौन कौन सी दो चीजें आएंगी प्राइवेट इनकम में से, कौन कौन सी दो चीजें माइनस होती हैं जिससे पर्सनल इनकम निकलता है, बताओ। Options are personal taxes, retain earnings, B corporate tax, retain earning, current transfer from government या corporate tax and personal tax. तो बेटा याद होगा आपको, प्राइवेट इनकम से अगर आपको पर्सनल इनकम निकालना है, प्राइवेट इनकम से क्या निकालना है, पर्सनल इनकम निकालना है, तो उसके लिए दो चीज़ें माइनस करते हैं आप लोग। कौन कौन सी वो दो चीज़ें होती हैं बच्चों? वो होती है सर हमारी एक तो कॉर्पोरेट टैक्स और एक होता है रिटेन्ड अर्निंग। ठीक है, एक तो होता है कॉर्पोरेट टैक्स और एक होता है रिटेन्ड अर्निंग। ठीक है, तो इसका आंसर है आपका B. 23, identifying the missing item in the, और समझो ये सारे क्वेश्चन जो है फॉर्मूला बेस्ड ऑन है। अगर तुम लोग को फॉर्मूले याद नहीं है बच्चों तो पहले वीडियो लेक्चर देख लो फिर करो।
Now <clears throat> twenty third, identifying the missing items in the following flow chart. बताइए क्या चीज गायब है, कौन सी चीज गुम है इधर? National income plus first जो भी है देखना पड़ेगा क्या गायब है, plus net current transfer from rest of the world, net current transfer from rest of the world, okay okay okay, current transfer बच्चों ध्यान रखना, करंट ट्रांसफर सिर्फ एक ही चीज़ निकालने के लिए होता है। फिर नेट नेशनल डिस्पोजल इनकम आ गया, ठीक है। फिर एक और चीज़ प्लस कर रहे हैं जिससे आ रहा है ग्रॉस, देखो नेट से ग्रॉस पे आ रहा है, ऐड डेप्रिसिएशन ऐड कर रहा होगा, ठीक है। फिर ग्रॉस से वापस नेशनल पे नेट पे आ रहे हो तो माइनस कर रहा होगा डेप्रिसिएशन, और माइनस कर रहे हो नेट करंट ट्रांसफर, और एक और चीज़ माइनस कर आ रहा है आपका NATIONAL INCOME। तो सी एक वो क्या चीज़ है जो प्लस हो रही है और क्या माइनस हो रही है भाई। दूसरी, दूसरा चीज़ तो वो है डेप्रिसिएशन, सेकंड नंबर पर डेप्रिसिएशन है, फर्स्ट नंबर पे क्या है? तो पहला चीज़ net indirect taxes, personal direct taxes, corporate tax या रिटर्न अर्निंग, बताओ क्या चीज़। NATIONAL INCOME से आपको क्या माइनस करना पड़ रहा है to get net national disposable income. National disposable income है बच्चों, क्या लगता है? एक मिनट, हाँ हम्म बताइए। देखो बच्चों नेट नेशनल डिस्पोजेबल इनकम निकालनी है, ठीक है, नेशनल, तो पर्सनल टैक्स तो मायने नहीं रखता। अगर पर्सनल निकालनी होती है, पर्सनल डिस्पोजल इनकम निकालनी होती है तो वहाँ पर्सनल टैक्स माइनस रखता, मायने, मायने रखता। तो भैया पर्सनल टैक्स नहीं आएगा, रिटर्न अर्निंग्स का भी कोई वास्ता नहीं है इससे। बचे दो चीज़ें, कॉर्पोरेट टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स का भी इससे कोई मतलब नहीं क्योंकि कॉर्पोरेट टैक्स प्राइवेट इनकम में काम आता है। तो बेटा इसका आंसर है ए, जहाँ पे आएगा नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, पहले वाले में आएगा नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, दूसरे वाले में आएगा डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो इसका आंसर है ए, यानी आपको NATIONAL INCOME में नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस करना पड़ेगा, साथ में नेट करंट ट्रांसफर ऐड करना पड़ेगा to get net national disposable income. उसमें अगर आप प्लस करोगे डेप्रिसिएशन तो आपके पास क्या आ जाएगा, ग्रॉस नेशनल डिस्पोजेबल इनकम, और इसका इन्वर्स कर दोगे तो वो वाला वापस आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> Twenty fourth, which of the following flow chart is incorrect. बताइए इनमें से कौन सा एक फ्लो चार्ट गलत है, ए बी सी डी। पहला फ्लो चार्ट बोल रहा है पर्सनल इनकम में से पर्सनल टैक्स माइनस करो, माइनस करो मिसलेनियस रिसिप्ट्स ऑफ गवर्नमेंट, तो पर्सनल डिस्पोजल इनकम बिल्कुल सही है, पहला वाला सही है। दूसरा वाला पर्सनल डिस्पोजल इनकम के दो चीजें हैं, पर्सनल कंजम्पशन और पर्सनल सेविंग, हमने देखा था। सी प्राइवेट इनकम में से माइनस करना पड़ता है कॉर्पोरेट टैक्स, ये भी सही है। डी नेशनल इनकम में से नेट इंडिया टैक्सेस माइनस करो, प्लस करो नेट करंट ट्रांसफर, तो नेशनल डिस्पोजल इनकम आ जाएगा। नहीं, नेट इंडिया टैक्सेस भी उसमें क्या होता है, प्लस होता है, है ना। तो डी वाला गलत दे रखा है, डी वाला हमारा इसका आंसर है। तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारे हो गए। तो ये कुछ ट्वेंटी फोर थर्टी ट्वेल्व। चलिए मेजरमेंट ऑफ नेशनल, अब चलिए मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम वाला टॉपिक है बच्चों हम करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। आज के सेशन में हमने दो टॉपिक पे करा नेशनल इनकम के अंदर, एक तो बेसिक कॉन्सेप्ट को लेकर, एक फिर रिलेटेड एग्रीगेट्स को लेकर, ठीक है। आ, दो टॉपिक के ऊपर हमारे कुछ MCQ'S हो गए, दस पहले वाले में ट्वेंटी फोर थे, दूसरे वाले में कुछ ट्वेल्व, यानी अराउंड थर्टी सिक्स फोर्टी कुछ क्वेश्चंस हमने करे आज, ठीक है, इनकम के। अगला जो टॉपिक रहेगा नेशनल इनकम का वो है मेजरमेंट ऑफ नेशनल इनकम, जिसका जो MCQ'S है हम सॉल्व करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो बच्चों आई होप तुमको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट हो तो बच्चों कमेंट करने का बताओ कि क्या कोई डाउट है, पूछो, ठीक है। आ, और फाइल इसके साथ अटैच दी है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में, जहां हम जो है इसका मेजरमेंट वाला जो पोर्शन है नेशनल इनकम का वो हम करेंगे पूरा, ठीक है। चलो थैंक यू।